अलग अलग राज्यों की तस्वीर News nation लगातार दिखा रहा है अपने Exit Poll में, लेकिन एक बार फिर राष्ट्रीय स्तर पर किस तरीके की तस्वीर उभर सकती है 2019 के लोकसभा नतीजों के लिहाज से हम आपको दिखाना चाहेंगे। एनडीए को दो सौ बयासी से 290 सीटें मिल सकती हैं, वहीं यूपीए को अधिकतम 126 सीटें, बहुमत के आंकड़े से आधे से भी कम पर यूपीए सिमटता नजर आता है। वहीं अन्य के खाते में अधिकतम 138 सीटें जा रही हैं। लेकिन अब जरा बाकी राज्यों की तरफ तस्वीर को आगे बढ़ाते हैं और रुख करते हैं दिल्ली से सटे हरियाणा राज्य के। हरियाणा में किस तरीके की तस्वीर नजर आती है? हरियाणा में एनडीए को 6 से 8 सीटें मिल सकती हैं, कांग्रेस को 2 से 4 सीटें मिल सकती हैं। आईएनएलडी, जेजेपी, आम आदमी पार्टी, बाकी जो तमाम राजनीतिक दल हैं, खाता तक नहीं खुलेगा किसी और का हरियाणा के आगे। अब रुख करते हैं पंजाब का। पंजाब से ही टूटकर किसी दौर में हरियाणा अलग राज्य बना था। पंजाब में शिरोमणि अकाली दल और बीजेपी यानी एनडीए का जो गठबंधन है वो 4 से 6 सीटें ला सकता है, लेकिन कांग्रेस के लिए अच्छी खबर है पंजाब से, क्योंकि यहां पर कांग्रेस को 6 से 8 सीटें मिल सकती हैं, 2 सीटें ज्यादा एनडीए के मुकाबले। आम आदमी पार्टी को भी 2 सीटें मिल सकती हैं। 2014 में हालांकि 4 सीटें मिली थी, लेकिन अब पंजाब से थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और पहुंचते हैं हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की क्या तस्वीर है? कुल 4 सीटें हैं हिमाचल प्रदेश में। पिछली बार भारतीय जनता पार्टी का गढ़ था, इस बार बीजेपी को 3 सीटें मिलेंगी। एक सीट पर भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हो सकता है, यानी कांग्रेस के खाते में एक सीट जा सकती है। लेकिन अब बात करते हैं जम्मू कश्मीर, वो सूबा जो 2019 में सबसे बड़े मुद्दों में से एक मुद्दा रहा है आतंक के मोर्चे पर, सुरक्षा के मोर्चे पर। जम्मू कश्मीर में बीजेपी के खाते में 2 सीटें जा रही हैं, कांग्रेस के खाते में सिर्फ एक सीट, नेशनल कॉन्फ्रेंस के खाते में भी सिर्फ एक सीट और पीडीपी के खाते में भी एक सीट। लेकिन समझना दिलचस्प है कि एक सीट जम्मू कश्मीर में अन्य के खाते में जा सकती है, तो वो रोज राज्य कौन सा होगा, ये वो पॉलिटिकल पार्टी कौन सी होगी, ये भी देखना होगा। लेकिन अब जम्मू कश्मीर से एक साथ हिंदुस्तान के नक्शे पर पूर्वोत्तर की तरफ जाते हैं और उत्तर पूर्व में क्या कुछ स्थिति है, असम को थोड़ा अलग रखते हैं। बाकी जो तमाम राज्य हैं, 6 सीटें एनडीए को मिल सकती हैं, 3 सीटें कांग्रेस को मिल सकती हैं, जबकि 2 सीटें अन्य के खाते में नजर आती हैं। लेकिन पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा सूबा असम का रुख करते हैं। असम में किस तरीके की तस्वीर नजर आती है? असम में देखिए 9 से 11 सीटें एनडीए को मिलती हुई नजर आती हैं, अधिकतम 11 सीटें, जबकि कांग्रेस को अधिकतम 4 सीटें, एआईयूडीएफ को 2 सीटें, पिछली बार एक सीट पर सांसद लगातार वहां से चुनकर आते रहे, जबकि अन्य का खाता भी नहीं खुलेगा। तो ये अलग-अलग राज्यों की तस्वीर हमने आपको दिखाई, जिसमें हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पूर्वोत्तर और खासकर असम जैसे सूबे शामिल हैं।